Welcome Dear Students, Injury Tech Family के अंदर आप सभी students का face स्वागत है मैं रहूल आज की इस वीडियो के अंदर में डिस्क्स करने वाले हैं NTA के तरब से आयोए एक नए नोटीस के बारे में तो क्या है NTA का वो नए नोटीस और क्या है उसके अंदर आप सभी के लिए खुसकवरी जैसे मैंने आपको थम्निल में बताया है तो चलो शुरू करते हैं मारे इस वीडियो को बिना किसी देरी के इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्लीज आप जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे और साथ में like and share and comment जुरू करना अगर आपके किसी तरीक कोई doubt है तो आने वाली वीडियोज के अंदर उसमें जुरू डिक्स करने वाले हैं और अभी मैं Uncademy पर आप सभी के लिए बहुत बहुत अच्छी अच्छी information प्रवाइड कराने वाला हूँ आपको कली एक layer lesson मिल जाएगा जिसके अंदर मैंने आपको best books के बारे में बताया है और उनके अंदर कौन-कौन सी important topics है जो आपको पढ़ने चाहिए तो आप जाके अनकेडमी पर जाके देख सकते हैं आपको मेरा जो अनकेडमी का लिंक आपको नीचे description मिल जाएगा वहां से आप मुझे जाके वहां पर फोलो कीजिए और वह लेसंस अब आप कर सकते हैं तो चलो शुरू करते हैं मारे इस वीडियो के बिना किसी देरी के तो सबसे पहले NTA के चार तारीक को नए नोटिस आगया था sorry for that मैं आपको लेट बता रहे हैं information और यहां पर क्या था कि इस notification के अंदर इनों ने बताया है कि जो आपका अगर इसकी स्टूने ने अप्रेल जो एक्जाम दे रहा है 2019 का information to NTA ने जो प्रवाइड करा रहे है डिस्पले आपको जब अनस्वर की डिस्पले होगी या कोशन पर आप जो अपना अटेंप्ट कर चुके होंगे candidate by paper 1 और paper 2 NTA website पर आपको मिल जाएगा ठीक है लेकिन जो आप website पर जो आप अपना answer की देखेंगे या फिर question paper देख रहे हैं उसके अंधर आगर आपको किसी तरीकी की कोई problem लग रही हो कि यह लग रहा हो कि यह question है वह गलत है या फिर answer है इन्होंने गलत answer क्लिक किया है तो आप क्या कर सकते हो चलान के लिए क्या कर सकते हो आप उसे के challenge कर सकते हो उस question को नहीं नहीं थी लेकिन अब क्या किया है एंटी वालों का जो नया नोटीस है उसके अंदर उन्होंने बताया है कि आपको मैं पूरी इंफोमेशन पढ़के बताता हूं उन्होंने क्या किया है जो चैलेंज ऑफ एंसर की विल बी एक्सेप्टिट ओनलाइन थ्रू दी लिंक अवलेबल ओन दा एंटी वेबसाइट ठीक है तो आपको क्या करना होगा पेमेट करनी होगी वन थाउजन रूपीज पर कोशन के लिए ठीक है फोर एक्जमपल अगर आपके दो कोशन है तो आपको टू थाउजन रूपी जब वो पे करने पड़ेंगे थार्ड ओफ लाइन ये लिखी हो कि इन्होंने जो फी से केंड भी पेड बाइड आप कर सकते हो एक्सेप्टिट हो जाता है तो देन जो आपने फीज पेमेट किये है वन थाउजन रूपीज पर कोशन जो आपने पेड यह सच्छन तो क्या हो जाएगा वो आपकी फीज अब वो क्या हो जाएगी रिफेंड हो जाएगी तो यही आपके लिए बहुत अच्छी कुस्क कबरी है काफी स्टूनें सोचते थे कि सर अभी इस कोशन में डाउट है अगर हमारे कोशन ठीक भी हो जाता है तो हमें इसका कोई इस क्या हो जाएगी रिफेंड हो जाएगी तो काफी अच्छी इन्फोमेशन है इन्होंने अन्टेव वालोंने प्रवाइड कराई है तो यह अब इस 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 दा इन्ने पर्टिकुलर मोडिफिकेशन इन इन्फोमेशन बिल्ट इट फर जेई में 2019 अप्रेल के एक्जाम के हो ठीक है फिर उसके अगर आपके ठीक होता है तो आपको 1000 रुपीज आपको वापिस रिफेंड हो जाएंगे ठीक है तो यह थी आज की इन्फोमेशन और यही थी आप सभी के लिए एक गुड न्यूज आप आप सभी को सारी इंफोमेशन समझ में आईगो तो प्लीज ला